इस वक्त हम नाटी इमली, बनारस के नाटी इमली भरत मिलाप के मैदान में मौजूद हैं और इसी मैदान में जो भरत मिलाप की लीला है, काशी के लक्खा मेला में शुमार ये जो लीला है उसका यहाँ पर मंचन होगा। आप तैयारियाँ देख सकते हैं, चारों ओर आपको बैरिकेटिंग मिलेगी और इसके साथ जो भी भक्त हैं, जो भी दर्शक हैं, वो इस बैरिकेटिंग के दूसरी ओर पुलिस और प्रशासन के यहाँ पर कड़े इंतज़ाम किए गए हैं। और आप देखें यहाँ वीआईपी हों या फिर अन्य दर्शक हों, सबके लिए इंतज़ाम किए गए हैं। तो ऐतिहासिक है ये लीला। कहा जाता है कि यहाँ पर जो दृश्य होता है उसका एक समय होता है और नयनाभिराम इस लीला को देखने के लिए काशी में लाखों लोग उमड़ते हैं, भीड़ उमड़ती है और काशी की पहचान ये लीला कितनी महत्वपूर्ण है और इस लीला के मायने क्या हैं, इस लीला के मुख्य बिंदु क्या है, कैसे ये लीला होती है और इस लीला को कैसे किया जाता है, ये सारी तस्वीरें ABP Ganga आपको दिखा रहा है। हम बता रहे हैं कि इस लीला को करते समय कौन यदुवंशी हैं, कौन यदुवंशी इस रथ को खींचते हैं और कब भैया राम और भ्राता लक्ष्मण एक दूसरे से मिलते हैं। तो लगभग चार बज के चालीस मिनट का समय है और चार बज के चालीस मिनट के समय पर यहाँ से, इस मंच से और सामने वाले मंच से दोनों जो पात्र हैं वो दौड़ेंगे और यहाँ पर लीला का मंचन होगा। उस दौरान मिलन होगा, भरत मिलाप होगा। और कहा जाता है कि जब सूर्य की किरणें सामने वाले मंच पर पड़ती हैं तो उसी दौरान जो भरत मिलाप होता है वो दृश्य यहाँ पर देखने के लिए जो भीड़ होती है, जो भीड़ उमड़ती है, वो इसको देखती है और जय श्री राम, हर हर महादेव के नारे लगते हैं। तो ये लीला अभी किस रथ से आएगी और जो पात्र हैं वो किस रथ से आएंगे, ये सारे दृश्य हम आपको दिखाएंगे। कैमरामैन विशेष के साथ नीतीश कुमार पांडे, ABP Ganga, Varanasi.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी। ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।